2004 में जैसे ही कॉंग्रेस की केंद्रे में सरकार बने उसके सबसे पहले किये गए कामों में था आंधर प्रदेश में SC, STK रिजर्वेशन में से कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने का प्रयास ये एक पाइलट प्रोजेक्ट था जिसे कॉंग्रेस पूरे देश में आजमाना चाहती थी 2004 से 2010 के बीच कॉंग्रेस ने चार बार आंधर प्रदेश में मुसलिम रिजर्वेशन लागू करने की कोशिश की सुप्रीम कोड की जागरुकता के कारान वो अपने मन्सूबा जो लेके चले थे वो पूरे नहीं कर पाए अब देखिए कॉंग्रेस पार्टी ने सम्भीदान के साथ बाबा साब अम्बेड करके दिये हुए सम्भीदान के साथ किस प्रकार ते खिलबाट करने की कोशिश की इस देश की में जब सम्भीदान बना तब धर्म के आधार पर आरक्षण का गोर विरोध हुआ था ताकि हमारे SC, ST, OBC समुधाय को सुरक्षा मिलती रहे लेकिन उन्होंने मनमोन जी जी ने बाषण किया था और उस सभा में मौझूद था मुक्धमंत्री के नाते मुस्लिमों का देश के संसाधनों पर पहला हक है ये मनमोन जी का बयान है और ये संयोग नहीं था और ये अकेला भायान नहीं था कॉंग्रेस पार्टी की सोच हमें सांसे तुष्टी करण की रही है बोट बैट की राजनिती की रही है 2004 में जैसे ही कॉंग्रेस की केंद्रे में सरकार बने उसके सबसे पहले किये गए कामों में था सबसे पहला काम था चुनाव जितने के बाद आंधर प्रदेश में SC, STK रिजर्वेशन में से कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने का प्रयास ये एक पाइलट प्रोजेक्ट था जिसे कॉंग्रेस पूरे देश में आजमाना चाहती थी 2004 से 2010 के बीच कॉंग्रेस ने चार बार आंधर प्रदेश में मुसलिम रिजर्वेशन लागू करने की कोशिश की लेकिन कानूनी अर्चनों की बज़र से सुप्रीम कोड की जागरुकता के कारान वो अपने मन्सूबा जो लेके चले थे वो पूरे नहीं कर पाए दोजार ग्यारा में कॉंग्रेस ने इसे देश में लागू करने की कोशिश की है SC, ST को और OBC को मिला हुआ अधिकार छीन करके बोट बेंक की राजनिती के लिए और उको देने का खेल किया कॉंग्रेस ने इतने प्रयास ये जानते भुजते किये किये सब सम्विधान की मूल भावना के खिलाब था लेकिन कॉंग्रेस ने सम्विधान की परवान नहीं की बाबा साब आम बेड कर की परवान नहीं की जब करनाटका की बीजेपी सरकार ने जब हमें मोका मिला तो हमने पहला काम किया उन्होंने जो स्जी स्टी से छीन करके मुस्लिम कोटा निकाला था उसको हमने खत्प कर दिया और दिनका हक था उनका हिक सुरचित रखा झाल